नमस्कार दोस्तों, मैं अपने इस यूट्यूब चैनल फ्रीडम इंडिया पर आपको बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज मैं इस चैनल पे एक नया वीडियो लेकर आ रहा हूँ, जो कि हमारे ग्राम में पानी की समस्या को लेकर है कि अनावश्यक रूप से गली गली में, हर मोहल्ले में पानी बर्बाद किया जा रहा है, जिससे कि हमारा जो साफ़ सुथरा गाँव है वो धीरे धीरे गंदगी की ओर बढ़ रहा है। और आज हम लोगों ने शिव मंदिर में एक बैठक रखा था यज्ञ को लेकर, जिसमें से सबसे पहले ये बात आया कि अगर गांव साफ़ सुथरा नहीं रहेगा तो फिर यज्ञ वैसा पवित्र नहीं माना जाता है। कि अगर मेरा मन साफ़ नहीं है, गांव साफ़ नहीं है, तो इसे हम ऐसे कैसे यज्ञ करा लेते। इसमें विचार आया, बहुत लोगों का विचार आया कि ये यज्ञ कराना है तो पहले गांव में जो पानी अनावश्यक रूप से बहाया जा रहा है, एक हमारे जो चारों ओर जो सड़कें हैं इसमें नाली का, नाली में तब्दील हो गया सड़क, तो उस पर ये पहले इसको बंद करवाया जाए। सड़क में जो पानी आवश्यक रूप से बहा, अनावश्यक रूप से बहाते हैं और बहुत लोग इसमें अपने स्वार्थ के लिए, अपने स्वार्थ को सिद्ध करने के लिए सड़क में ही वो पानी को बहा देते हैं, उसमें ही अपना बर्तन धोना, जूठा धोना, मल मूत्र त्याग करना, बहुत ऐसा करते हैं। तो इसके लिए हम लोगों ने एक निर्णय लिया कि पहले तो सबको एक बार सूचित किया जाए कि ऐसा रोड में ना बहावें पानी, अन्यथा कार्रवाई की जाएगी। तो सबको एक सीमित समय दिया गया है कि नया साल जो आ रहा है एक तारीख से, तो उस समय ये ये बंद कर दें अपना अपना जो पानी बहा रहे हैं। सो आज हम बात करेंगे अपने एक मित्र हैं अभिषेक कुमार जी, उनसे बात करना चाहते हैं कि इस समस्या का निष्पादन है तो वो अपना व्यक्तिगत विचार रखें। तो अभिषेक जी, मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि ये जो अनावश्यक रूप से जो पानी बह रहा है तो इसमें आप अपना विचार दें।
अपना विचार हम वही अपना विचार हम वही दे सकते हैं जिसमें अच्छा चीज़ है। जैसे जनता लोग भी यहाँ थोड़ा सा कुछ बुड़बक हैं। जनता लोग भी यहाँ पर कुछ बुड़बक हैं।
हम्म।
उनको समझना चाहिए जो हमारे घर में अगर पानी गिर रहा है तो उसको थोड़ा सा सुधार करें। सुधार करने में ही सुरक्षा है।
तो इसमें से किन्हीं का अगुवाई तो करना होगा ना कि अगुवाई कौन करे।
अगुवाई तो बड़े लोग कर सकते हैं, हम लोग तो गिनती नहीं होता है। अभी हम जाएँगे अपने बगल लग बोलने के लिए, बोलेगा तू भी तो बहता है।
जैसे जब बंद करने के लिए जा, बंद करवाने के लिए जाते हैं, जो रोड में पानी बहाता है, तो जब बंद करवाने जाते हैं इसमें आप लोगों को कौन सी कौन सी समस्या का समाधान करना पड़ सकता है? समस्या का मैंने आपका आ सकती है इसमें।
समस्या देखिए, समस्या का दो ही हल है। लोग अपना पनसोखा बना ले, पहला। दूसरा है, जो हमारे मुखिया है गाँव के, उनको नाली का काम करवा दें तो पानी का समस्या ख़त्म हो जाएगा।
हम्म।
लोग जनता चाहता था कि हमारे यहाँ पानी आए, पानी तो आ गया। अब पानी का दुरुपयोग भी बहुत हो रहा है। आधा रोड में बहता है, अगर सौ परसेंट है तो नब्बे परसेंट रोड में जाता है और दस परसेंट लोग यूज़ करते हैं।
तो ये नब्बे परसेंट जो पानी रोड में जा रहा है तो ये तो वेस्ट हो रहा है, पानी का बर्बादी हो रहा है।
पूरा वेस्ट हो रहा है। पाँच साल पहले बोलता था पानी नहीं है, पानी इतना दे दिया है कि वेस्ट होने लगा है।
तो अगर वेस्ट लोग कर रहे हैं, यहाँ के जनता लोग अपना पानी को वेस्ट कर रहे हैं, बर्बाद कर रहे हैं, नहीं बचा पा रहे हैं, तो फिर उन लोगों की पानी की जो आवश्यकताएँ थी, जो आप बता रहे हैं कि चार पाँच साल पहले लोग चिल्लाते थे कि पानी कब कम काम कब होगा, पानी कब मिलेगा, पानी कब मिलेगा, तो आज फिर वो लोग कहाँ गए जो ऐसा चिल्लाते थे कि पानी कब मिलेगा, और जब उनको आज पानी मिला हुआ है।
तो उन लोग को पानी, उन लोग को समस्या था, पानी मिल गया, समस्या ख़त्म हो गया।
हम्म। हम्म।
हमारे ऐसे अगर प्रतिनिधि रहेंगे, हमारे नहीं, हम बता रहे हैं, अगर हमारे ऐसे प्रतिनिधि रहेंगे ना तो हम एक बार ही बोलेंगे कि पानी का दुरुपयोग ना करें।
तो फिर पानी मिला कहाँ जब उन लोग नब्बे परसेंट पानी बहा दे रहे हैं? हम्म।
पानी जल ही जीवन है, पानी को बचा के चलेंगे तो अच्छा रहेगा, आने वाला भविष्य में भी अच्छा रहेगा। अगर नहीं मानेगा तो एक साल के लिए उसका पानी दाना पानी सब बंद कर दिया जाएगा।
जैसे कि हम बताना चाहते हैं आपको कि आज मैं भी गया था साथ में, समिति के साथ में घूम रहा था वो पूरा गांव में, तो बहुत सारी समस्या का सामना करना पड़ा। जैसे कि किन्हीं लोगों का कहना है कि नहीं उसका पानी बहता है पहले उसका बंद करवाइए, किन्हीं लोगों का कहना है कि नहीं पाइप लीकेज है तो पाइप से वो पानी बहता है, तो वो लीकेज वो लीकेज के बारे में क्या कहना चाहेंगे कि वो लीकेज कैसे ठीक होगा?
नहीं तो वो लीकेज कंपनी जो पानी अभी दे रहा है, सप्लाई पानी, जनता का काम ये नहीं है।
हम्म।
जनता को पानी दे दिया, नल भी बहुत प्रकार के ही खराब है, जो नल ओरिजिनल होना चाहिए वो नल भी नहीं मिला जनता लोग को।
हम्म।
अच्छा पूरा घर तक पानी बहुत जगह देखते हैं कि तीसे फीट दे के ठोक के रख दिया है, कहीं सुता के छोड़ दिया है, कहीं गोल का रल्ला बना के टांग दिया है माला के जैसन, लगा कोई M L A M P ji आ रहे हैं पहनाने के लिए होंगे उनके। पानी भी काम अच्छा से नहीं हुआ है। अभी बहुत जगह देखिए कि बुलबुला मारत रहता है, वो वेस्ट तो अलग है, ये भी वेस्टे है।
तो ये फिर किन की जिम्मेवारी बनती है जो पानी का जो लीकेज है, पानी फटा हुआ है कहीं कहीं, जो लोग बहुत लोगों ने ऐसा किया कनेक्शन ले लिया है, कनेक्शन से ही पानी निकल रहा है, तो उसको उसका रिपेयरिंग कौन करेंगे, या ये जनता खुद करवाएगी या फिर उसके विभागीय विभाग द्वारा होगा?
ये जो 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 कलेक्शन जो कर नहीं, विभाग द्वारा होगा, जनता कैसे करेगा? जनता एक ही काम कर सकता है, डंडा को छील के ठोक दे, वही कर सकता है, दूसरा कोई
नहीं, वो जनता क्या करेगी नहीं करेगी, हमें ये जानना था कि वो विभागीय काम है या फिर जनता काम है।
नहीं, वो विभाग का काम है।
तो यहाँ पर जैसे कि आप ये बताएं कि ये विभाग का काम है, तो यहाँ पर जल मीनार में जिनको ड्यूटी मिला हुआ है, जल मीनार में जिनका ड्यूटी मिला हुआ है, नाम है उनका तुलेश्वर कुमार, सुपुत्र हैं वो श्री अशोक ठाकुर पंचायत समिति सदस्य के सुपुत्र हैं।
नहीं, उनका भी काम नहीं है।
उन्होंने बताया कि देखिए आप जो कनेक्शन लिए हुए हैं तो उसमें अगर पानी लीकेज कर रहा है तो विभाग बार बार नहीं करेगा, वो आपका ही काम है। बाद में जहाँ कनेक्शन नहीं है वो ऐसा बीच में कहीं फटा हुआ है पाइप तो वो विभाग का काम है, वो विभाग कर देगी। लेकिन आप कम से कम इतना तो हमारे जो उपभोक्ता है पानी के उतना तो बनता है ऐसे कि जो पाइप उसका मिला हुआ है कनेक्शन का पाइप उसमें से उनका टोटी भी नहीं लगा हुआ है। जो नल जो हम लोग खोल के लगाते हैं नल उसमें टोटी भी नहीं लगा हुआ है। जैसे जब पानी आती है तो वहीं से ऑटोमेटिकली वो पानी निकलना चालू हो जाता है और वो रोड में फिर वही बह जाता है। जैसे जैसे उस प्रकार से भी वेस्ट होता है।
वेस्ट हो जाता है।
तो हम आप इसके लिए जनता को क्या कहना चाहेंगे कि वो अपना टोटी लगावें, कम से कम इतना सक्षम है तो टोटी तो लगा सकते हैं।
देखिए, जनता सक्षम बहुत है, जनता सक्षम बहुत है, लेकिन जनता नहीं, जनता का दिल में होना चाहिए ना कि हम उस चीज़ को अच्छा से रखें।
टो, टो, टोटी तो लगा सकते हैं ना वो।
जनता चाहेगा तो स्वर्ग बना देगा शहर को या गांव को, और जनता ही चाहेगा तो नर्क बना देगा। हमारे गांव के कुछ बहुत ऐसा आदमी है जो गलीज में रहना भी पसंद करते हैं। हम लोग नहीं चाहते गलीज में रहें, हम लोग अच्छा से चाहते हैं कि रहें और गांव में कोई बीमारी ना फैले। ये गंदगी में भी बीमारी है, मलेरिया है, टाइफाइड है, बहुत सारा बीमारी है। इसलिए हम जनता से ये कहना चाहते हैं कि पानी ना बहाए रोड में, पंसोखा बना लें और पानी का दुरुपयोग ना करें।
चलिए आपका विचार अपना विचार देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।